अगर आप शारुख खान की फिल्म पठान का वेट कर रहे हैं तो क्या आपने एक बात गौर की है कि पठान की शूटिंग के दौरान शारुख खान गेट पे ओफ इंडिया पर काफी स्पोट किये जा रहे हैं अभी पिछले साल नवंबर के महीने में ही शारुख गेट पे ओफ इंडिया पर स्पोट किये गए जाहुनों ने कैमरा से बचने की लाग कोशिश की लेकिन वो पाप राजी के कैमरों में कैद ही हो गए आपको बताते कि शारुख एक स्पीड बोर्ट में बैठे और अलिबाग के लिए निकल पड़ी इस दौरान उन्होंने ओलिफ कलर की फुड़ी पहनी हुई थी और मुपर ब्लाक कलर का मास्क और आखों में एक गॉगल लगाया हुआ था और अब आज एक बाब फिर शारुख गेट्वे आफ इंडिया के बाहर स्पोर्ट किये गए और इस बार उनके साथ उनका छोटा बीटा अब रामभी था और इस दौरान भी शारुख ने अपना लुग छुपा कर रखा और वो फिर निकल पड़े अलिबाग के लिए अब सवाल ये है कि आफे पठान बार बार क्यों जा रहा है अलिबाग क्या शारुख अपने अलिबाग वाले बंगले में पठान की शूटिंग कर रहे हैं या फिर शूटिंग की वज़र से शारुख कहीं बाहर नहीं जा सकते तो ब्रेक लेकर वो चिल करने के अपने अलि वाला बंगला देखेंगे तो दंग रह चाहेंगे मुंबई से कुछ किलो मीटर की दूरी पर अलिबाग में भी शारुक खान का शांदार सी फेसिंग हॉलिडे होम है जहां छुटिया वितान और दोस्तों के साथ पार्टी करना शारुक को बेहत पसंद है शारुक ने इस बंगले को साल 2015 में खरीदा था ये बंगला अलिबाग के फिल पीच पर बना हुआ है आठ एकर में बने इस बंगले को शारुक ने करीब 15 करोड में खरीदा था और शारुक ने अपने इस बंगले में फुटबॉल ग्राउंड, फूल एरिया और प्राइविट जिम एरिया भी बनवाया हुआ है और शारुक के बंगले तक बोर्ड के जरिये ही पहुँचा जा सकता है और तो और इसके लावा शारुक ने यहां एक हाली पैट भी बनवाया हुआ है आसे आपको बता दे कि अली बाग एक कोस्टल टाउन है जो साउथ मुंबई में पढ़ता है ये एक छोटा और सुन्दर सा शहर है इसे आप मुंबई का मीनी गोआ कह सकते हैं जहां पर कई फिल्म्स की शूटिंग हो चुकी है और कई बड़े-बड़े स्टार्स के बंगने और फार्म हाउस यहां बने हुए हैं ये बहुत सुन्दर और शांत चगा है और यही वज़ा है कि शारुक या तो चिल करने या तो फिर पठान की शूटिंग के लिए ही अलिबाग आजकल खूब जा रहे है बहुत अब यह तो वक्त भी बताएगा कि पठान आखिर बार-बार क्यों जा रहा है अलिबाग रजय आप क्या कहना चाहेंगे इस पर शेर कीजे अपनी राई कमेंट सेक्शन में